दोस्तों, आप सभी को हमारा Google Ads का जो बिगिनर कोर्स था बहुत अच्छा लगा और आज हम लेकर आए हैं नाइन मिस्टेक्स जो Google Ads चलाते समय आप करते हैं जिससे आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो हम प्रैक्टिकल एंगल से अगेन Arpit सर के साथ सीखेंगे nine mistakes of Google Ads. And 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 I know आप 10 घंटे के Digital Marketing के पूरे कोर्स का इंतजार कर रहे हो। मैं आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूँ, वो कोर्स ऑलमोस्ट रेडी है, पूरा शूट हो चुका है, पोस्ट प्रोडक्शन में है। उसको उसमें पेड मीडिया, अलग अलग टाइप के एड्स चलाना, पूरी मीडिया प्लान बनाना, एक डिजिटल मार्केटर कैसे बने, live interview with digital marketers, graphic design से लेके ट्विटर, लिंक्डइन, फेसबुक एड से लेके एसईओ, ब्लॉगिंग, सब कुछ कवर है।
Including AI by the way.
AI का एंगल भी इंक्लूडेड है कि एआई मार्केटिंग को कैसे इंपैक्ट कर रहा है। So watch out for that course. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, पहले सेव बटन दबा दीजिए यहाँ पे और शुरू करते हैं।
ओके, पहली चीज़ से स्टार्ट करते हैं। आई थिंक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है और जो सबसे बड़ी गलती हर कोई करता है जो मैं जानता हूँ, वो है कि अपना लैंडिंग पेज नहीं ऑप्टिमाइज करना Google Ads चलाने से पहले, राइट?
या या ओह, तो आपने बेसिकली गूगल पर एड्स चलाए, आपने गूगल को पैसा दिया, बोला अब ट्रैफिक भेज मेरे वेबसाइट पर, मेरे लैंडिंग पेज पर, और वो जो लैंडिंग पेज है उसी में हमने कुछ गोबर कर दिए।
यस, यस, और मेरा घर ही नहीं बना है। बिल्कुल। तो सबसे पहली चीज़ है, एक चीज़ जो आपको समझनी चाहिए वो होता है एक quality score. गूगल आपको एक quality score देता है जो बेसिकली दो चीज़ों के अलाइनमेंट पर डिपेंड करता है कि आपने अपने ऐड में क्या लिखा है, कि आपने कहा है मेरे घर पे आओ और मेरा घर पिंक कलर का है, राइट?
हम्म, हाँ,
अब आप घर पे तो आ गए, आप जब उस घर पे पहुंचे तो वो घर जो है वो ग्रीन कलर का है, राइट?
ओ,
यहाँ पे आपका quality score गिर जाता है। तो एसेंशियली आपको ये करना है कि आपकी जो एड कॉपी है जो आप बेच रहे हैं या जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं, और जब आप अपने लैंडिंग पेज पे आते हैं, दोनों के बीच में जो कम्युनिकेशन है या दोनों के बीच में जो मेन यूएसपी जिसे हम कहते हैं, right, that should match, the communication should be consistent across.
हाँ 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 हाँ,
तो अपना जो लैंडिंग पेज है बहुत इंपॉर्टेंट है और ये गलती बहुत लोग करते हैं कि अपना लैंडिंग पेज को सही रखिए, अपने लैंडिंग पेज को ऑप्टिमाइज रखिए। और मैं, मैं अपने अगले पॉइंट में बात ये भी बात करूंगा कि किस तरीके की आपकी डिवाइस रिपोर्ट्स होती हैं। गूगल आपको ये बताता है कि किस तरीके की डिवाइस रिपोर्ट्स हैं। तो अपने लैंडिंग पेज को जब आप बना रहे हैं अक्रॉस डिवाइसेस उसको टेस्ट करना पैरामाउंट है, राइट?
हम्म, ओके
अदरवाइज लोग क्या करते हैं, भाई लैंडिंग पेज बनाया, डेस्कटॉप पे देखा और चले गए, राइट?
ओके,
लेकिन आपने अपना मोबाइल नहीं चेक किया, आपने अपना टैबलेट नहीं चेक किया, आपने सेवरल अदर रेजोल्यूशंस वगैरह पे नहीं चेक किया कि किस तरीके का काम कर रहा है ये, राइट? तो अपना लैंडिंग पेज को ऑप्टिमाइज करना ठीक से, ये मेरी फर्स्ट टिप है और ये पहली चीज़ है जो हर कोई, मतलब मेजॉरिटी, अगर आप सीजन्ड मार्केटर नहीं है और अगर आप नया नया स्टार्ट कर रहे हैं, आप ये गलती करते ही करते हैं।
interesting. So Google basically चाहता है कि जो एड कॉपी देखकर यूज़र आया है, एड पेज पर जाके उसका experience ख़राब ना हो, वो उससे related हो।
यस, यस, yes,
तो अगर मैंने कहा कि स्मार्ट वॉचेस का ये ऐड है तो वो पेज पर स्मार्ट वॉचेस दिखे, ना कि स्मार्टफोन्स।
एग्जैक्टली,
तो वो एक कोहरेंट, जो हम यूट्यूब मार्केटिंग में भी करते हैं कि जो थंबनेल में है, टाइटल में है, वही आगे वीडियो में भी होना चाहिए, तो user का experience सही होना चाहिए।
yes, yes,
तो वही चीज़ यहाँ पर Google Ads में भी ट्रू है।
exactly.
Sure, quality score, landing score का अलाइनमेंट एड कॉपी के साथ डन।
ठीक है, तो आपने अपना लैंडिंग पेज ठीक कर लिया। अब जो दूसरी गलती बहुत ऑफन लोग करते हैं वो है एक गूगल एक रिकमेंडेशन इंजन इंक्लूडेड होता है आपके Google Ads में, जहां पे गूगल आपको ये बताता है कि किस तरीके से आप अपने एड्स को इन्हांस कर सकते हैं। अब इसमें लोग दो तरीके की गलती करते हैं। पहले लोग जो गलती करते हैं वो ये करते हैं कि वो ब्लाइंडली जाके सारे रिकमेंडेशंस अप्लाई कर देते हैं। A lot of it is कि आप अपनी बिड बढ़ा लीजिए, अपने keywords बढ़ा लीजिए, या आप, आप जो है वो आ, कुछ एड्स को बंद कर दीजिए, राइट। तो आपने आंख बंद करी और रिकमेंडेशन अप्लाई कर दिया। अब दूसरी तरह के भी लोग होते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट होते हैं, वो कहते हैं गूगल को कुछ नहीं पता है, सारे रिकमेंडेशन रिजेक्ट कर दो। जो सच है वो इन दोनों के बीच में है, विच इज़ कि आपको जो रिकमेंडेशन गूगल दे रहा है, अगर गूगल कह रहा है कि आपको कॉल आउट्स देने चाहिए या आपको sitelinks ऐड करने चाहिए, तो प्लीज़ उनको ऐड करिए, उससे आपका ऐड का जो quality score है वो बढ़ता है, राइट।
Okay.
और अगर आपका ऐड का quality score बेटर होगा या जितना अच्छा आपका ऐड का quality score होगा, जेन्युइनली आपके जो कन्वर्जन्स हैं या जो आपका कॉस्ट पर लीड है फॉर एग्जांपल, वो बेटर होगी।
Okay.
तो रिकमेंडेशंस को अंधा मत फॉलो करिए, रिकमेंडेशंस को पढ़िए, जो आपको लगता है सही नहीं है उनको रिजेक्ट करिए। कई कई उसमें एक्चुअली अच्छे रिकमेंडेशंस भी होते हैं, तो उनका ध्यान रखिए।
Okay, so be mindful of recommendations which Google is making.
Yes, absolutely.
Great. What's our third mistake?
The third mistake that we do, और ये गलती मैंने भी करी है, राइट, uh, कि मैं एक टाइम पे ऐसा सोचता था कि broad match एकदम यूजलेस चीज़ है, राइट।
Okay. Okay.
तो तीन तरीके के मैचेस होते हैं, एक broad match होता है, एक एग्जैक्ट मैच होता है, एक फ्रेज मैच होता है, राइट।
Okay.
तो broad match
हाँ, तो हाँ, ऐसा मार्केटर आपको लगता है कि अगर मैं मैकेनिकल वॉचेस बोल दूंगा तो फिर यहाँ वहाँ के सारे फालतू के वॉचेस पर भी वो ऐड चल जाएंगे क्वेरी पे और मेरे पैसे वेस्ट हो जाएंगे।
बस एग्जैक्टली मेरे पैसे वेस्ट हो जाएंगे, करूंगा ही नहीं।
तो broad match तो मैं करूंगा ही नहीं। मैं भी एज अ मार्केटर फील करता हूँ कि मैं Google Ads जब भी मैंने चलाया कि मैं स्पेसिफिक कीवर्ड दे रहा हूँ उसी पर चलाने एड्स।
एग्जैक्टली, यस, एग्जैक्टली।
हाँ
तो ये एक मतलब, और जिस तरीके से Google Ads दो या तीन चार साल पहले काम करता था ना, ये एक्चुअल में सच भी था।
हाँ, ओके
अभी क्योंकि इतना एआई और एमएल इसमें ऑलरेडी इंक्लूडेड है और मशीन लर्निंग की वजह से और डेटा की वजह से गूगल का जो सिस्टम है वो भी इंप्रूव हो रहा है। तो मैंने एटलीस्ट ये देखा है कि रिसेंटली कुछ कुछ keywords के लिए broad match plus automatic bidding works beautifully.
okay.
So this is a mistake that you are doing by totally neglecting it. In fact जो आपका कीवर्ड की जो लिस्ट है उसमें आप एक्सपेरिमेंट ये भी कर सकते हैं कि आप कुछ एग्जैक्ट मैच चलाइए, कुछ फ्रेज मैच चलाइए, एक दो broad match चलाइए, उसको ऑटोमेटिक बिडिंग पे छोड़ दीजिए और अपनी जो फ्लोर टारगेटिंग है या जो आपकी जो टारगेटिंग या आपका जो बजट है, बजट को डेली सेट कर दीजिए, जिससे कि आपको दो या तीन दिन में दिख जाएगा कि broad match मेरा सारा का सारा बजट खींच ले जा रहा है, तो आप उसको रोक सकते हैं। लेकिन on the contrary this can also work very well, क्योंकि सारे keywords आपको भी नहीं पता है, राइट। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि there there should be enough consideration given to broad match and not only sticking with phrase match और exact match.
okay. So there are industries और situations जहाँ पे you may want to experiment with it, and I assume कि ज़्यादातर जो Google Ads campaign है उनको ऑप्टिमाइज होने के लिए कुछ दिन चाहिए।
yes,
तो जैसा हमने कोर्स में हमने बताया था, पाँच हज़ार रुपये का बजट है तो एक दिन में पाँच हज़ार मत जला दो, आप पाँच सौ रुपये दस दिन में दो या ढाई सौ रुपये बीस दिन के लिए दो, तो वो कैंपेन को ऑप्टिमाइज करने का गूगल को टाइम मिलेगा, डेटा मिलेगा, वो डेटा प्रोसेस होगा।
बिल्कुल, या यस, धीरे धीरे करके करो, यस, टाइम मिलेगा,
So keep that in mind as well कि Some of this takes time to optimize.
yes,
Google पे भी ये रूल है, फेसबुक में भी ये रूल है, कैंपेन को ऑप्टिमाइज होने का टाइम देना है।
Yes, एग्जैक्टली। तो कैंपेन को ऑप्टिमाइज होने का टाइम दीजिए, broad match को आंख बंद करके मत रिजेक्ट कर दीजिए। कुछ कुछ, अ, स्पेशली इंडस्ट्रीज में अंकुर ये होता है जहाँ पे कीवर्ड का जो सर्च वॉल्यूम है वो ऑलरेडी बहुत कम है। अब वहाँ पे एग्जैक्ट और फ्रेज मैच पे अगर आप ऐड चलाओगे तो जो सबसे बड़ी चीज़ होगी कि आपका ऐड सर्व ही नहीं होगा, राइट। तो उस केस में भी broad Match Useful होगा।
Yeah, that's true. That's true. That's true.
And this is a very good, uh, uh, segue into my next mistake that a lot of us make, which is fourth mistake.
Okay, fourth.
And the fourth mistake that people make is not looking at the impression share sheet. ठीक है, एक impression share रिपोर्ट गूगल देता है।
अच्छा।
गूगल ये कहता है कि आपके कंपैरिजन में, राइट, या आप, आपके जहां पे इंप्रेशंस हैं उसके अगेंस्ट और कितने लोगों के कितने इंप्रेशंस हैं।
सो अगर मैं सपोज कर रहा हूँ target bird photography as a keyword, तो बर्ड फोटोग्राफी के लिए जो टोटल इंप्रेशन है उसमें से कितना शेयर मेरा है, is that impression report.
बिल्कुल, यस, यस। तो आप, आप एक वो भी कर सकते हो जो, हाँ।
Okay,
जो कि एक कीवर्ड इंप्रेशन शेयर है, बट आइडियली जो गूगल देता है वो देता है यूआरएल लेवल पे, क्योंकि गूगल आपको ये बताता है कि मान लीजिए मैं बात कर रहा हूँ लैपटॉप्स की, राइट, हाँ।
ओ
मेरे को लैपटॉप बेचना है, तो अब मेरी वेबसाइट का इंप्रेशन शेयर कितना है कंपेयर टू मान लीजिए एप्पल का इंप्रेशन शेयर कितना है, मान लीजिए, अ, कौन सैमसंग भी, अ, लैपटॉप बनाता है तो सैमसंग का, अ, जो इंप्रेशन शेयर है वो कितना है। तो आपको बेसिकली गूगल ये इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि आपके कंपैरिजन में आपके कंपेटिटर्स कितना दिखा रहे हैं, which also gives you a very very good idea कि आप कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी ऑलरेडी मिस कर रहे हैं बजट्स ना बढ़ा के या और तरीके के एड्स नहीं चला के, राइट। तो वो जो इंप्रेशन शेयर रिपोर्ट है वो आपके डैशबोर्ड में होती है, उसको जाके डेफिनेटली, डेफिनेटली देखिए कि आपके जो ब्रॉडली कीवर्ड्स चल रहे हैं आपका डोमेन उस पर कैसा कर रहा है कंपेयर टू आपके कंपेटिटर्स का डोमेन किस तरीके से उसके ऊपर परफॉर्म कर रहा है। फिफ्थ, uh, मिस्टेक पे चलते हैं। Fifth mistake is not setting your goals और सेटिंग आर्बिट्रेरी गोल वैल्यूज। मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ और गोल वैल्यू की इंपॉर्टेंस क्या है, ये मेरे लास्ट वाला जो, uh, uh, मिस्टेक है वहां पे आपको बहुत क्लियरली समझ में आएगी, तो इसलिए लास्ट तक देखिएगा। लेकिन अगर आपने कैंपेन चला दिया है और आपने कोई गोल नहीं सेट किया है या गोल की वैल्यू नहीं सेट की, तो अब जैसे मेरा गोल हो सकता है कि मेरे को एक, अ, कार्ट में एक प्रोडक्ट एडिशन ऐड, मतलब बेसिकली ऐड टू कार्ट करना है, राइट।
ऐड करना है।
अब ऐड टू कार्ट की मेरे को एक वैल्यू असाइन करनी है। अब जनरली बहुत सारे मार्केटर्स क्या गलती करते हैं, उसको कुछ भी वैल्यू दे देते हैं, एक रुपया दे दिया, दो रुपया दे दिया, तीन रुपया दे दिया, चार रुपया दे दिया, बट वो वैसे नहीं चलता है। आपकी जो ऐड टू कार्ट की जो वैल्यू है, आपकी जो ऐड टू कार्ट की वैल्यू को आपको समझना पड़ेगा कि वो एक्चुअली बिजनेस पे क्या इंपैक्ट करती है, कि वो कितना वर्थ है उस चीज़ के लिए। क्यों, इस चीज़ के लिए लास्ट तक जो है वो सुनिएगा, लेकिन अपना जो गोल है, गोल को क्लियरली डिफाइन करिए और गोल के साथ साथ जो गोल वैल्यूज हैं उसको जो है वो क्लियरली अपने डैशबोर्ड के अंदर जब आप पहला ऐड चला रहे हैं डे जीरो पे आपको ऐड करना है।
Yeah. This is another reason why खाली Google Ads और Facebook Ads for that matter is not as simple as पैसा फेंक तमाशा देख।
या, या
आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है and this is a very simple thing. अपना goal, be clear about your goal यार।
एब्सोल्युटली।
Going to the next one, keyword cannibalization, right. हम बहुत सुनते हैं कीवर्ड कैनिबलाइजेशन कि कीवर्ड कैनिबलाइज हो गया, कीवर्ड कैनिबलाइज हो गया। अब कीवर्ड कैनिबलाइज भाई किस तरीके से होता है? कीवर्ड कैनिबलाइजेशन ऐसे होता है कि आपने मान लीजिए एक ऐड चलाया है, अब उस ऐड के अंदर आपके मल्टीपल ऐड ग्रुप्स हैं, हाँ। उसमें आप सेवरल डिफरेंट कीवर्ड्स को टारगेट करें। अब मान लीजिए कि आपके दोनों कीवर्ड्स, राइट, आपके पास मान लीजिए मल्टीपल कीवर्ड्स हैं, अलग अलग एड सेट्स में वो कीवर्ड्स पड़े हुए हैं, तो आप ये नहीं चाहेंगे कि आपका एक कीवर्ड आपके दूसरे कीवर्ड के साथ कंपीट कर रहा है सेम टाइप ऑफ क्वेरी के लिए अलग अलग ऐड दिखाने के। That is very important, right. What you need is आपका एक टाइप का जो कीवर्ड है वो एक पर्टिकुलर कैंपेन में विद अ सर्टेन ऑब्जेक्टिव ही है, राइट। आप ये नहीं चाहेंगे कि अब मान लीजिए मेरा, इसको मैं एक एग्जांपल से भी समझाता हूँ कि मान लीजिए मेरे पास एक कैंपेन है जहाँ पे मैं टारगेट कर रहा हूँ बाय आईफोन, राइट, ये एक पर्टिकुलर कीवर्ड है। अब इसमें जो मेरा गोल है वो है लीड जनरेट करने का, राइट। अब मैंने इसके अंदर मगर मल्टीपल कैंपेन्स चलाए हैं, सबका ऑब्जेक्टिव एग्जैक्टली सिमिलर है कि मेरे को लीड जनरेट करनी है, और मैंने यही कीवर्ड और इस कीवर्ड के अलग अलग वेरिएशन, मान लीजिए फ्रेज मैच या एग्जैक्ट मैच में डाल दिए, तो मेरा एक कीवर्ड दूसरे कीवर्ड के साथ कंपीट करने लगेगा। इसको सही तरीके से करने का ये तरीका है कि अगर मान लीजिए मेरा गोल ही अलग है, तो मान लीजिए एक तरफ में मेरे कैंपेन का गोल है कि मुझे लीड जनरेट करनी है, दूसरी तरफ मेरे कैंपेन का गोल है कि मुझे क्लिक जनरेट करना है। उन दोनों के केस में मेरे जो कीवर्ड्स हैं वो ओवरलैप कर सकते हैं, उस केस में जो कैनिबलाइजेशन नहीं होगा। एक ऑनेस्ट चीज़ कि कीवर्ड कैनिबलाइजेशन भी अब जब हम, क्योंकि ये 2024 में ये वीडियोस बना रहे हैं, धीरे धीरे कम होता जा रहा है। तो जैसे जैसे गूगल के पास मशीन लर्निंग इंप्रूव हो रही है और डेटा आ रहा है, गूगल को समझ में आ रहा है कि किस कीवर्ड के ऊपर कौन सा ऐड दिखाना है, तो ये जो कंपीटिंग वाला फिनोमिना है वो धीरे धीरे करके कम होता जा रहा है। मैंने जितने तीन या चार अकाउंट्स में मैं अभी ऐड चला रहा हूँ, एक दो में मेरे को दिख रहा है कि ये एक प्रॉब्लम है, एक दो में दिख रहा है कि उतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, मेरा सी पी एल उतने ज़्यादा ऊपर नहीं जा रहे।
Okay.
लेकिन कीवर्ड कैनिबलाइजेशन पे थोड़ा सा ज़रूर ध्यान जो है आपको देना चाहिए, राइट।
ओके।
कीवर्ड कैनिबलाइजेशन के बाद हम बात करते हैं कि आपने बहुत कम एसेट्स डाले हैं, राइट। आप अगर जब भी अपना कोई भी नया Google Ads का अकाउंट बनाएंगे या कोई भी एक नया Google Ads का कैंपेन स्टार्ट करेंगे, गूगल आपको बोलता है कि आप कुछ एसेट्स ऐड करिए। भाई एसेट्स क्या हो सकते हैं? आपकी एड कॉपी एक एसेट है, आपके साइट लिंक्स एक एसेट है, आपके फ़ोन नंबर्स एक एसेट है, आपकी इमेजेस एक एसेट है। तो इस तरीके से मल्टीपल एसेट्स होते हैं, राइट। हम जनरली क्या गलती करते हैं कि हम ये एसेट्स गूगल को देते ही नहीं है, क्योंकि इन एसेट्स के बेसिस पे बेसिकली परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस बनते हैं, राइट। और जिस तरीके से एम एल गूगल पे काम करता है, जितना ज़्यादा आप उसको डेटा दोगे उतना इन्हांस्ड आपके लिए वो परफॉर्मेंस जो है वो डिलीवर कर पाएगा। तो इसलिए एसेट्स को बनाने में या एसेट्स को गूगल को देने के लिए लेजी मत होइए। हम जनरली इसलिए भी इमेजेस नहीं देते या इसलिए भी, मान लीजिए आप एड कॉपी ही लिख रहे हैं Google Ads की, राइट, और वहाँ पे आप जो है वो हेडलाइंस लिख सकते हैं, लेकिन आपने क्या किया, आपने दो में लिख के छोड़ दिया, या आपके पास जो है वो फ़ोन नंबर है, आपने जो है वो लिंक में अपना फ़ोन नंबर दिया ही नहीं। तो इन सारी चीज़ों को करने से आप बेसिकली गूगल को शॉर्ट चार्ज कर रहे हैं, आप पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं। तो प्लीज़ अपने जो एसेट्स की लिस्ट है उसको जितना रोबस्ट हो सकता है आप बनाइए। मैं अगर एक आपको आइडिया दे सकता हूँ कि एक एड अकाउंट है जहाँ पे हम ऑन एन एवरेज दिन का डेढ़ से दो हज़ार रुपये खर्च करते हैं, तो बहुत ही छोटा एड अकाउंट है। उस एड अकाउंट के लिए भी टोटल कम से कम 250 एसेट्स ऑलरेडी अकाउंट में पड़े हुए हैं, राइट।
वाह हमारे एक मित्र है जो एड्स चलाते थे काफ़ी बड़े स्केल पे, मतलब उन्होंने एक करोड़ रुपया खर्चा किया था खुद का पैसा एड्स चला के और प्रॉफिटेबली चलाया था। तो वो बताए थे कि वो ऐड के 400 अलग अलग वेरिएशंस बनाते थे अपनी कैटेगरी में, और वो एड्स अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग सी टी ए थे, जितने पॉसिबल एक्सपेरिमेंट आप सोच सकते हो किसी के फेस के साथ बिना किसी के फेस के, उन्होंने इतने वेरिएशन ऐड के बनाए कि because you can't predict कौन सा ऐड कितना चलेगा, क्या रिजल्ट लाएगा।
बिल्कुल। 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 Exactly exactly
So you can't go with you know, आप पैसा खर्चा कर रहे हो तो पूरे टूल्स पूरे you know उसमें जितने एसेट्स डाल सकते हो उतने डालिए।
yes yes in fact हम कहते हैं कि जो बेस्ट जज है ना कि क्या हाँ। चलेगा या क्या नहीं चलेगा वो गूगल और मार्केट है, राइट।
Market मार्केट
तो आप अपने बीच में मत डिबेट करिए कि ये क्रिएटिव अच्छा है कि ये क्रिएटिव अच्छा है, ये कॉपी अच्छी कि वो कॉपी अच्छी है। हमेशा आइडिया ही होना चाहिए ये कॉपी भी अच्छी लग रही है, ये कॉपी भी अच्छी लग रही है, दोनों को दे दो।
yup
एक गलती और जो बहुत लोग करते हैं, and I think this is our eighth point which is कि रीटारगेटिंग नहीं करते हैं। आपने क्या किया, अब आपने सर्च पे एड्स तो चला दिए, बहुत अच्छी बात है, आपके एक दो बार लोग भी आ गए। सर्च एसेंशियली आपका बॉटम ऑफ द फनल को हिट करता है, राइट, कि हाई इंटेंट ऑडियंस आपको सर्च की वजह से मिलती है। अब आपने ये डाल के तो छोड़ दिया, अब आइडियल तरीका होगा कि आप इस आदमी को हर जगह फॉलो करिए, विच कुड बी कि आपके जो सर्च से लोग आपकी वेबसाइट पे आए थे उनको आप रिटारगेट करिए डिस्प्ले पे। क्यों? क्योंकि उन्होंने आपके बारे में सुना है, आपके बारे में थोड़ा बहुत जाना है, लेकिन जब वो डिस्प्ले में आपके बारे में एक इमेज देखेंगे, या फिर वो यूट्यूब पे जाएंगे और यूट्यूब पे आपके बारे में एक ऐड देखेंगे, या फिर वो लिंक्डइन पे जाएंगे और आपकी लीडरशिप के बारे में बात करेंगे, तो एक इनहेरेंट ट्रस्ट बिल्ड होता है ब्रांड के अंदर, लोगों को ब्रांड के बारे में पता चलना शुरू हो जाता है, राइट। तो इसलिए जो है वो अगर आप रीटारगेटिंग नहीं कर रहे हैं तो आप एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। इनफैक्ट रीटारगेटिंग भी आ, पहले एक आ, ये नोशन हुआ करता था कि रीटारगेटिंग कर लेंगे यार, आराम से शुरू करेंगे जब बहुत डेटा आ जाएगा। अभी थोड़ा थोड़ा जो डेटा की रिक्वायरमेंट है वो कम होती चली जा रही है। इनफैक्ट हम लोग एक ऐसा अकाउंट भी चलाते हैं जहाँ पे कि प्रैक्टिकली सेकेंड मंथ से ही, क्योंकि हमारे पास वेबसाइट विजिटर्स का भी डेटा है, हमारे पास कस्टमर्स का भी डेटा है एटसेट्रा, तो हम रीटारगेटिंग सेकेंड मंथ से ही जो है वो स्टार्ट कर देते हैं। तो रीटारगेटिंग ना करना अपने आप में बहुत बड़ी गलती है।
very straight forward, very important,
Yes, and now to the last one, and this is a blockbuster, right, which is आपने परफॉर्मेंस मैक्स कैंपेन्स के बारे में सुना होगा।
interesting.
परफॉर्मेंस मैक्स कैंपेन क्या करता है, ये आज आज के टाइम में सबसे ट्रेंडिंग टॉपिक है। इनफैक्ट अगर आप चाहेंगे तो हम पूरा का पूरा परफॉर्मेंस मैक्स कैंपेन कैसे सेटअप किया जाता है वो भी आपको सिखाएंगे अगर आप कमेंट्स में ये बात बताएं, ठीक है। तो
ठीक है, इफ यू वांटेड पूरा वीडियो चाहिए एक और Google Ads Performance Max पर तो कमेंट करिए।
yes सो परफॉर्मेंस मैक्स बेसिकली क्या कहता है कि आपको जैसे मान लीजिए आपने सर्च पे ऐड चलाया तो भी वो फिर सर्च पे ही रहेगा, आपने डिस्प्ले पे चलाया तो डिस्प्ले पे रहा। लेकिन गूगल का जो एड नेटवर्क है वो बहुत बहुत ब्रॉड है और बहुत बड़ा है। उसमें यूट्यूब भी आता है, उसमें सर्च पार्टनर्स भी आते हैं, उसमें सर्च भी आते हैं, राइट।
या हमारी वेबसाइट्स आती है।
तो परफॉर्मेंस मैक्स ये कहता है कि आप अपने एसेट्स मेरे को बहुत सारे दे दो, ठीक है, अपने कस्टमर्स के बारे में मेरे को बता दो, मैं आपके लिए ऑडियंस लेके आऊंगा डायनामिकली।
हाँ।
तो अभी आपको समझ में आया एग्जैक्टली, तो अभी आपको समझ में आया मैं क्यों कह रहा था आपको अपनी गोल्स की वैल्यू बहुत क्लियरली सेट करनी है, क्योंकि जो आपके गोल्स की वैल्यू है दैट विल इवेंचुअली डिटरमिन कि आपको जो रोआस है, जो कि रिटर्न ऑन एड स्पेंड है, कितना अप्रोप्रिएटली गूगल दे पाएगा कि नहीं दे पाएगा।
भाई मैं हूं ना। या
अगर आपने एक रुपया या दो रुपया दे दिया तो वहाँ पे गेम बच जाता है, राइट।
या
तो परफॉर्मेंस मैक्स कैंपेन को करेक्टली यूटिलाइज करना अभी भी बहुत लोग को नहीं समझ में आता है।
हाँ।
अब लोग उसमें दो तरीके की गलती करते हैं। पहली गलती होती है कि परफॉर्मेंस मैक्स भाई हम नहीं चलाएंगे क्योंकि हमारे पास कंट्रोल नहीं है, हमें कंट्रोल चाहिए सर्च में और इसमें हमें मान लीजिए डिस्प्ले में कंट्रोल चाहिए।
हाँ।
वेरी फेयर पॉइंट, बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस हैं जिनके लिए उतना टॉप ऑफ द फनल उनको जाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि एसेंशियली जो जो पी मैक्स जिसे हम कहते हैं परफॉर्मेंस मैक्स, आपके टॉप ऑफ द फनल पे हिट करता है। सर्च आपका बॉटम ऑफ द फनल है, बॉटम ऑफ द फनल से आपके कन्वर्जन जो है वो बेटर आते हैं। लेकिन परफॉर्मेंस मैक्स क्या करता है, अगर आपके पास अच्छा ब्रांडिंग बजट भी है तो वो अक्रॉस द प्लेटफॉर्म्स एक तरीके की जो कम्युनिकेशन है which is based on your assets, वो परफॉर्मेंस मैक्स यूज़ कर लेता है। तो लोग या तो परफॉर्मेंस मैक्स बिल्कुल नहीं यूज़ करते हैं, या दूसरा लोग ये करते हैं कि केवल परफॉर्मेंस मैक्स यूज़ करते हैं। जो आइडियल चीज़ है वो है कि आप परफॉर्मेंस मैक्स और सर्च फॉर एग्जाम्पल सिमिलरली साथ में चलाइए, राइट। क्योंकि आप परफॉर्मेंस मैक्स में फॉर एग्जांपल आप थीम्स बताते हो गूगल को कि मेरे को इस तरीके का कंटेंट है, इस तरीके के ऑडियंस को जो है वो टारगेट करना है। सर्च में आप बताते हो कि एग्जैक्टली इस कीवर्ड के ऊपर ही मेरा ऐड आना चाहिए। तो आप बेसिकली क्या करें, परफॉर्मेंस मैक्स से अपना top of the funnel build कर रहे हैं और गूगल के जो सर्च एड्स हैं उससे आप अपना bottom of the funnel build कर रहे हैं। दोनों को आइडियली साथ में चला के देखिए, देखिए किससे कन्वर्जन्स बेटर आ रहे हैं, किससे जो है वो आपका सीपीसी और आपका सीपीएल वगैरह जो है वो कम आ रहा है, और उसके अकॉर्डिंगली तब आप ऑप्टिमाइज उसको करिए। पहले दिन से ये मत सोच लीजिए कि भाई परफॉर्मेंस मैक्स से सब कुछ हो जाएगा या परफॉर्मेंस मैक्स से कुछ भी नहीं होगा।
Yeah, and don't forget to retarget.
And don't forget to retarget.
Great guys, so nine mistakes not to make in Google Ads. Do check out हमारा जो कोर्स था Google Ads के पूरे बेसिक्स का एंड 10 आवर का digital marketing course as well. See you.